तो नमस्कार किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं गेहूं की दो सबसे शानदार पैदावार देने वाली वैरायटियों के बारे में, जो लगातार कई सालों से किसान भाइयों को बम्पर पैदावार देती आ रही हैं। तो यदि आपको भी गेहूं की बहुत ही बढ़िया पैदावार देने वाली वैरायटी की तलाश है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, आज आपकी तलाश पूरी होने वाली है। साथ ही यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को जरूर दबाएं ताकि आगे भी आपको ऐसी ही वीडियो मिलती रहें। नंबर दो पर किसान भाइयों, हमारी गेहूं की इस साल की जो सबसे शानदार पैदावार देने वाली वैरायटी है, इस वैरायटी का नाम है एच डी उनतीस सड़सठ। अब यह वैरायटी किसान भाइयों पिछले कई सालों से किसान साथियों को लगातार अच्छी पैदावार दे रही है, इसीलिए इस साल भी इस वैरायटी की काफ़ी डिमांड है, किसान भाई भारी मात्रा में लगा रहे हैं। बुआई के सही समय की बात करें तो पूरा नवंबर इसकी बिजाई के लिए उपयुक्त है। पौधे की ऊंचाई लगभग 100 सेंटीमीटर है किसान भाइयों, और यह वैरायटी लगभग 150 से लेकर 155 दिन में पककर तैयार हो जाती है। सिंचाई आपको 4 से 5 करनी पड़ सकती है किसान भाइयों। यदि रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें तो यह वैरायटी किसान भाइयों इस मामले में अच्छी तो है, लेकिन यह थोड़ी पुरानी वैरायटी है, तो जो नए सब्सटेंस आए हैं उनके प्रति यह सहनशील नहीं है, तो आपको 1 से 2 स्प्रे करना पड़ सकता है यदि रोग आता है। यदि इसके कुछ हम खासियत की बात करें तो यह वैरायटी अधिक गर्मी सहन करने के प्रति सहनशील है। यदि मार्च अप्रैल के महीने में अधिक तापमान बढ़ जाता है तो दाने छोटे हो जाते हैं, लेकिन इस वैरायटी में उसका कोई खास असर नहीं पड़ता, पैदावार आपको उतनी ही मिलती है। साथ ही इसका जो गेहूं का दाना होता है काफ़ी ज़्यादा मोटा और वजनदार होता है। साथ ही खाने में यह वैरायटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और इसमें फुटाव भी अधिक मात्रा में होता है। यदि इस वैरायटी के हम फाइनली पैदावार क्षमता की बात करें किसान भाइयों, तो यह गेहूं की वैरायटी आपको 50 से लेकर 65 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक पैदावार आसानी के साथ में निकाल कर दे सकती है। नंबर वन पर किसान साथियों, हमारी गेहूं की जो सबसे शानदार पैदावार देने वाली वैरायटी है, जो आपको इस साल बहुत ज़्यादा पैदावार दे सकती है, इसका नाम मैं आपको आगे बताऊंगा वीडियो में। आइए जानते हैं इसकी कुछ खासियत के बारे में। सबसे पहले किसान भाइयों, इस जो गेहूं की वैरायटी है इसमें फुटाव काफ़ी अधिक मात्रा में होता है, अधिक मात्रा में अन्य वैरायटियों की तुलना में कल्ले आते हैं। साथ ही इसकी जो बालियां होती हैं वह काफ़ी ज़्यादा लंबी होती हैं, सभी बालियों में बढ़िया से दाना का भराव होता है। और इस सबसे बड़ी खासियत, यह वैरायटी भी किसान भाइयों अधिक गर्मी और अधिक ठंड के प्रति सहनशील है। चाहे मार्च अप्रैल में कितनी भी गर्मी पड़े या फिर दिसंबर जनवरी के महीने में काफ़ी ठंड पड़े, दोनों मौसम का इसके प्रति किसान भाइयों कोई भी नुकसान नहीं होगा। यह वैरायटी दोनों ही मौसम को सहनशील कर लेगी। साथ ही इस गेहूं की वैरायटी के दो दाने होते हैं किसान भाइयों, वह मोटे मोटे और वजनदार होते हैं, जिससे यह वैरायटी बम्पर पैदावार देती है।
और इस किस्म को किसान भाइयों आप उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, दिल्ली, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भी लगा सकते हैं। यदि इस वैरायटी के फाइनली हम नाम की बात करें तो इस वैरायटी का नाम है डी बी डब्ल्यू तीन सौ इकहत्तर। यह गेहूं की एक नई वैरायटी है किसान भाइयों, जो पिछले साल रिलीज हुई थी, लेकिन इस वैरायटी ने पैदावार के बहुत सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। इसीलिए इस साल किसान भाई इस वैरायटी को काफ़ी अधिक मात्रा में लगा रहे हैं। यदि इसके बुआई के सही समय की बात करें तो इसकी बुआई आप 28 अक्टूबर से लेकर 10 नवंबर तक कर सकते हैं। पकने की अवधि की बात करें तो डी बी डब्ल्यू तीन सौ इकहत्तर वैरायटी 145 से लेकर 150 दिन में लगभग पककर तैयार हो जाएगी। हाइट की बात करें तो 95 से लेकर 100 सेंटीमीटर तक इसका पौधा ऊंचा होता है। रोग बीमारी की बात करें, जो इस वैरायटी की सबसे बड़ी विशेषता है, यह किस्म येलो रस्ट, ब्राउन रस्ट, खुला कंडवा के प्रति सहनशील है। इस वैरायटी में किसान भाइयों बिल्कुल भी रोग बीमारी नहीं लगते हैं, तो आपको एक्स्ट्रा पैसा खर्च नहीं करना पड़ेगा, कोई भी दवाओं का स्प्रे नहीं करना पड़ेगा। साथ ही किसान भाइयों बुआई के समय पर आपको लगभग 40 से 42 किलो प्रति एकड़ बीज की आवश्यकता पड़ेगी। यदि फाइनली हम इस वैरायटी के उत्पादन क्षमता की बात करें तो एवरेज यह वैरायटी किसान भाइयों 70 से लेकर 75 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक पैदावार देती है। लेकिन यदि आप पूरी सेवा करते हैं, सही समय पर बुआई करते हैं, सही मात्रा में खादों का प्रयोग करते हैं, प्रकृति भी आपका साथ देती है, तो यह गेहूं की वैरायटी आपको अधिकतम 85 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक भी पैदावार निकाल कर दे सकती है। तो यह थी किसान भाइयों गेहूं की दो सबसे शानदार पैदावार देने वाली किस्में हैं, जिनको इस साल लगाकर आप ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो, चैनल को हमारे ज़रूर सब्सक्राइब करें।